गुद मॉर्निंग दोस्तों अभी मैं फटाफट से घर के सारे काम को निफटा ले रही हूँ अभी खरगोश के बच्चों का मिल्क टाइम हो गया है तो अभी उसी में लगे हुए है खरगोशनी जब ममी बनती है तो बहुत ही चिर्चिडी हो जाती है और अभी मिल्क टाइम में तो खास कर और भी ज़्यादा इसलिए इसके साथ थोड़ी से सक्ति करनी पड़ती है नहीं तो इसके बच्चे भूखे रह गाएंगे ऐसे तो बाकी समय ठीक रहती है लेकिन जब भी दूट पिलाने की बारी आती है तो इसका चिर्चिर्चिडापन बाहर आने लगता है देखिए कैसे गुस्टा में कावज को नोच रही है गुस्टा क्यों हो रहा है हो क्यों गुस्टा कि इनका आज दूसरा दिन है इस दुनिया में और यह देखिए इनके छोटे-छोटे बाल भी आने लगे हैं और थोड़ा सा वाइट दिखने लगा है यह लोग कि इनके लगे हैं और दिनके लगे हैं और दिनके लगे हैं कि अभी मैं आ गई हूँ अपनी दुकान पे और थोड़ी से साप सफाई कर रही हूँ क्या हूँ क्या बाली एंटिनके इनके लेखिए और अभी आपको दिखाते हैं यरिंग्स के कुछ डिजाइन्स क्यम्स कुछ एिखा स्ञास के युछ युछ स्थास्वाइन्स युछ लाइन्स युछ आपकोगे स्थास कुछ युछ विखांन्स बड़के युछ हुऌ भी युछ अभी रात के साड़े आठ बज़ रहे हैं और मैं दुकान से घर वापस आ चुकी हूँ इनका फर्माईस था कि आज लीटी चोखा खाना है तो अभी वही बनाने में लगी हुई हूँ और अभी मैं टमात्री की चत्नी बनाने जा रही हूँ अब अब खुके ज़ाइब हूँ यह सत्तु है और इसमें मैं डाल रहे हूँ आम का अचार और थोड़ा सा तेल और यह कुटी हुई अद्रक लसुन है हुई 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 है हुई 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 हanor right कि ऩौूूुक्त झाल झाल लिट्टी को मैं अपम मेकर में बनाओंगी और ये इसका पहला उद घाटन है खाल बनाओ शुछ है कि अप्टाई प्रकशने की प्रकशने के प्रकशने की प्रकशने की अगे प्रकशने की अइसा है कि एक आड़ से नसे के वे तो आज की वीडियों बस इतना ही हम लोग गर्मा गर्म लीटी चोखा को इंजोई करते हैं और मिलते हैं अगली व्लॉग में तब तक सबको गुड़ नाइट कि अगर्म नाइट